That yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy.
अस्सलामुअलैकुम welcome back to my channel Simran's world. और आज हम क्या बना रहे हैं, चलिए देखते हैं। और मेरे स्टाइल में मटर पनीर बना के आपको दिखाएँ और वो क्या करती हूँ आप देखिए ज़रूर। और चलिए हम दिखाते हैं अभी हम क्या करते हैं, चलिए।
इधर मत इधर आ गया। इधर छोड़ेंगे अच्छा छोड़ेंगे। हाँ।
चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं हमारे मटर पनीर जो बनेगा यम्मी यम्मी सा। कढ़ाई रख देंगे, उसमें तेल डाल देंगे, थोड़ा गर्म होने के बाद हम यहाँ ढेर सारा प्याज डाल देंगे। प्याज को थोड़ा सा अच्छे से भुनेंगे, प्याज को थोड़ा सा आँच में भुनने देंगे, फिर हल्का भुनेंगे, ज़्यादा तो नहीं भुनना है हमें। फिर यहाँ पर हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे, क्योंकि थोड़ा प्याज सॉफ्ट हो जाएगा और अच्छे से भून जाएगा, इसीलिए मैं नमक ही डाल दिया करती हूँ। देखिए यहाँ पर प्याज अच्छे से हम प्याज को भूनेंगे। देखिए भुन गया ना प्याज हमारा। इस टाइम में हम लौंग, काली मिर्च, इलायची, दालचीनी इसको डालें और थोड़ा सा बड़ी इलायची डाल देंगे, तेज़पत्ता <laughs> भूल गई, उसको डाल के भून लेंगे, मिक्स कर लेंगे। उसके बाद में हम यहाँ पर थोड़ा अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। हमारे ग्रेवी के हिसाब से, हमारे पनीर के हिसाब से, मटर पनीर के हिसाब से हम अदरक लहसुन डालेंगे। उसको भूनेंगे, थोड़ा सा उसका रॉ स्मेल चला जाएगा। थोड़ी देर के बाद भून लेंगे फिर देखिए। और यहाँ पर अच्छे से उसको भूनते भूनते अच्छे से भून लेंगे, उसका स्मेल को भी भगा लेंगे। और फिर यहाँ हम डालेंगे, इसके बाद हम टमाटो वगैरह डाल देंगे।
इसका हम ना बढ़िया सा प्यूरी बनाएँगे और वो प्यूरी देखेंगे, यहाँ ना मैं बिना काजू और बिना क्रीम का बना रही हूँ मटर पनीर। और ये बहुत यम्मी सा बन रहा है। और एक बार ये स्टाइल में बना के देखेंगे ना, फिर बोल, बोलेंगे दोबारा बनाऊँगी। एक बार बना के खाएँगे, फिर बोलेंगे मन तो करेगा दोबारा बना के खाएँगे और खाते ही जाएँगे। हाँ यार देखिए, और यहाँ पर मैं टमाटो डाल दूँगी और उसको भी मिक्स कर लूँगी थोड़ी देर, उसके साथ भी पका लूँगी और अच्छे से बढ़िया से थोड़ी देर भून लूँगी। देखिए जादुई तरीके से हमारा भुन गया, मसाला रेडी हो गया है हमारा। और वो मसाला देखिए, उसको थोड़ा सा अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मैश कर लेंगे, मिक्स मैक्स चलो जो भी है कुछ कर लेंगे। फिर इसको हम निकाल लेंगे। और तेल देख रहे हैं ना कैसे छूट रहा है हमारा, तो तेल को हम थोड़ा सा निकाल लेंगे, ज़्यादा तेल अच्छा नहीं लेना, तो <clears throat> थोड़ा उसको ऐसे ही करके निकाल के फिर उसको हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। जो हमारा मसाला है उसको मिक्स मतलब मिक्स नहीं, मिक्सी में पीसने के लिए <laughs> निकालेंगे। हाँ देखिए, अरे भाई बस करो, तेल भी बोल रहे मैं छूटूँगा नहीं, पर उसको तो मैं छुड़ा के रहूँगी। ये सब कैसे छूटेगा नहीं बताओ। देखो यहाँ पे मैं देखो तो कितना सारा तेल को निकाल दिया ना। हाँ वो तेल हमारा यूज आ जाएगा अभी देखिए। और ये देखिए हमारा निकल गया। उसको थोड़ा देर ठंडा करेंगे, फिर हम मिक्सी में डाल के उसको पीसेंगे, ठीक है। ये देखिए मिक्स में थोड़ा हमारा यहाँ पर ठंडा हो गया था हमारा जो मसाला, उसको हमने मिक्सी में डाल दिया है और अभी पीसेंगे, फिर देखना इसका जादू अभी आएगा। अरे रे रे, चुटकी बजाते ही मिक्स हो गया। ये आधा पिसा है। और इस टाइम में हम क्रीमी टेक्सचर लाने के लिए यहाँ पे हम पनीर ऐड करके पीसेंगे, ये ज़रूर करना। हाँ फिर बोलना, ये देखिए क्रीमी टेक्सचर के जैसा बन गया ना हमारा ये मसाला। हाँ और खाने में भी बहुत स्वाद आएगा। फिर गैस ऑन कर लेंगे, थोड़ा सा तेल और थोड़ा सा तेल मिला लेंगे। हाँ क्योंकि भूनना भी है मसाला वगैरह को। और मटर पनीर खा के मटर के जैसा मोर गोल गोल बन जाएँगे। हाँ। <laughs> और देखिए यहाँ पर हम थोड़ा सा इसमें क्या डालेंगे आप बताइए। नहीं मैं ही बोलूँगी ना आप सबको। और मैं यहाँ पे थोड़ा चीनी डाल दी हूँ। <clears throat> हमारा इसमें थोड़ा चीनी को हम लाल होने देंगे और जो भुरभुरा होके निकलता है ना लाल बन के कैरेमल टेक्सचर के साथ, वही टेक्सचर हमको लाना है इसमें। और देखिए यहाँ पर वो लग गया था ना थोड़ा थोड़ा मसाला, उसको मैं निकाल रही थी।
और यहाँ पे देखिए अभी हमारा चीनी को हम डाल दिए हैं, वो देखिए कैसे तेल में। और <clears throat> कुछ बताना चाह रही थी मैं आप सबको, देखिए ज़िंदगी है ऐसा, कुछ करना चाहिए हमें। वैसे तो आदमी बोलते ही रहते हैं कुछ नहीं करना है लाइफ में, हाँ तो करना ही चाहिए कुछ। बैठे बैठे शैतान, दिमाग जब खाली रहता है तो शैतान का घर कहा जाता है ऐसे। चलिए शैतान का घर हम नहीं बनाएँगे और फोकस करेंगे हमारा मटर पनीर पर। यहाँ पे थोड़ा जीरा डाल के भून लिए, फिर लाल मिर्ची थोड़ा डाल दिए, कश्मीरी लाल मिर्ची था, और थोड़ा पानी दे दिए, मसाला जले ना। फिर धनिया पाउडर, फिर हम हल्दी डालेंगे, फिर जीरा पाउडर डालेंगे, गरम मसाला डालेंगे, बहुत कुछ मसाले। इंडियन का तो यही बात है ना, मसाला के लिए जाने जाते हैं इंडिया वाले। फिर हमारा जो मसाला हम पीस के रखे थे ना, उसको डाल देंगे और अच्छे से भुनेंगे जब तक ये तेल ना छोड़ दिए उसको, तब तक हमें भुनना है। हाँ देखिए मिक्स करके अच्छे से देख रहे बढ़िया लग रहा है ना। फिर देखना अभी इसका कलर चेंज होगा। जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए, तेल ना थोड़ा थोड़ा छूटने लगे, तब तक इसको हमें पकाना है। वैसे नहीं रुकना हमें हमें पकाते <laughs> जाना है। हाँ फिर खाने में मज़ा आएगा ना। हाँ यही तो होता है इंडियन खाने का मज़ा ही अलग होता है, क्योंकि इसको हम लोग भून के भून के पकाते हैं और जित जब तक उसको अच्छे से नहीं भून लेते तब तक मज़ा ही नहीं आता है हमारे इंडियन खाने का। हम्म। कहते ना, कई लोग ने हमें क्या है, ये हमारा आज का ज्ञान है पॉजिटिव के लिए। तो कर्म करते जा तू करते जा, रुकना नहीं है तुझे, थकना नहीं है तुझे, झुकना नहीं है तुझे, आगे बढ़ते जा बढ़ते जा, कर्म तू करते जा। हाँ इस बात पे हम चलिए यहाँ मसाला भून गया था, कलर टेक्सचर दिया, मटर डाल देंगे, फिर मटर को थोड़ा देर पकाएँगे और यहाँ पे मैं थोड़ा गरम मसाला भी ऐड कर लूँगी और थोड़ा सा मैजिक बताऊँ, और थोड़ा सा जो मैगी मैजिक मसाला आता है ना, उसको भी थोड़ा ऐड कर लेना, वो आ जाएगा टेस्ट। थोड़ा पानी देंगे, मटर को भी इसके साथ भून के पकाएँगे। क्या बोलते हैं आप सब। और देखिए हमें पानी दी थी, मटर थोड़ा सा हमारा पक रहा था अच्छे से। और मटर गल जाने के बाद में हम यहाँ पर हमारा जो पनीर है ना, उसको ऐड करेंगे। वो बिना फ्राई किए ऐसे ही डालना है हमें, बहुत टेस्टी लगता है। एक बार ऐसे बनाएँगे बिना फ्राई किए और बहुत अच्छा लगता है खाने में। इसको ना आप रोटी, चावल, पराठे, पूरी जिसमें खा सकते हैं, बहुत टेस्टी यम्मी सा लगता है।
और एक ट्रिक है, एक ट्रिक तो गया ना, आपने देखा पनीर को डाल के मिक्स किया था हमने मसाले में क्रीमी टेक्सचर के लिए। और उसके बाद में भी देखना एक आएगा। यहाँ पे थोड़ा नमक कम था क्योंकि नमक ज़रूरी होता है खाने में, और जो फीका फीका सा बनेगा ना अच्छा ही नहीं लगता है। तो यहाँ पे नमक ज़रूर चेक कर लेना। और हम थोड़ा देर इसको पका लेंगे जब तक पनीर ना हो जाए। देखिए कैसा गर्मा गर्म बन के तैयार हो रहा है हमारा पनीर। चलो इस बात पे गैस को ऑफ कर लेंगे। और मटर पनीर में ये ट्रिक हमारा क्या है पता है, दूध को हम उबाल में होके उसके उसके अंदर पूरा क्रीम गुड्डू क्रीम टेक्सचर के जैसा, जैसे कि आप दूध एक कप डाले हैं उसको आधा कप करना है, तब वही दूध को हम इसके ऊपर गैस बंद करके डालेंगे और थोड़ा देर रोक लेंगे। या देखिए यम्मी यम्मी सा हमारा मटर पनीर बन के तैयार हो गया है।
वालेकुम। आपने देखा था कि आज दोपहर में खाना वाना खा लेते हम मटर पनीर बनाए थे recipe कैसे लगा आप बताएँगे ज़रूर मुझे और ट्राई भी करना और ये नए ट्रिक से बना के देखना बहुत टेस्टी बनता है। आ, बिना काजू और बिना मलाई के भी ये बहुत टेस्ट बनता है। आप लोग प्लीज़ ट्रस्ट में ट्राई करके देखिएगा बहुत टेस्टी बनता है मटर पनीर। अभी मैं निकल गई हूँ पार्लर जाने के लिए थोड़ा सा खुद का केयर करना ज़रूरी है या नहीं बताइए। तो चलते मिलते हैं आपको थोड़े देर में। बाय।
यहाँ पार्लर आ गए थे, फिर घर को जाके ना मैं थकान लगा और कुछ वीडियो भी ज़्यादा शूट नहीं कर पाए। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब और प्लीज़ कमेंट करके बताना कैसा लगा।